Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ में एक ऐसा होममेड फेशियल शेयर कर रही हूँ जिसका यूज़ करके आप अपने चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो ला सकते हैं। चेहरे पर यदि दाग धब्बे हैं, काले निशान हैं, झाइयाँ झुर्रियाँ हो गई हैं, बहुत ज़्यादा pigmentation है, अनइवन स्किन टोन है, सन टेनिंग हो गई, सनबर्न, पिंपल, एक्ने या फिर स्किन से रिलेटेड किसी भी तरह की प्रॉब्लम है, उनको दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है एलोवेरा। एलोवेरा को किस तरह से यूज़ करना है तो आपको लेना है फ्रेश एलोवेरा लीफ लेना है। इसको पहले अच्छे से वॉश कर लेना है, इसका जो येलो लिक्विड होता है उसको हटा देना है। इसके बाद में वॉश करना है, अच्छे से वॉश करके आपको इसके जो कांटे होते हैं उनको हटा देना है। इस तरह से आप इसका जेल निकाल सकते हैं। ये हीलिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है इस जेल में। एलोवेरा ये पिंपल एक्ने को भी दूर कर देता है। स्किन पर यदि समय से पहले झुर्रियाँ दिखने लगी है, फाइन लाइंस रिंकल हो गए हैं, फाइन लाइंस रिंकल की प्रॉब्लम को दूर करता है। ये स्किन पर pigmentation झाइयों को भी दूर कर देता है। एलोवेरा हमारे बालों के साथ साथ हमारी स्किन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इसमें एंटी एजिंग गुण पाए जाते हैं जो हमारी स्किन से झुर्रियों को भी दूर कर देते हैं और झाइयों को भी दूर कर देते हैं, काले निशान को दूर कर देता है। तो एलोवेरा आपको ले लेना है फ्रेश वाला लीफ में से, इस तरह से आपको निकाल लेना है। तो aloevera Gel हमारी स्किन से pigmentation को तो दूर करता है, साथ ही साथ ही आपकी स्किन पर ग्लो भी लाता है। ये हमारी स्किन पर इतना ग्लो लाता है जैसे कि आपने पार्लर से जब फेशियल कराते हैं उसके बाद जो चेहरे पर ग्लो आता है। ये नेचुरल चीज़ों का यूज़ यदि आप करते हैं तो लॉन्ग टाइम तक आपकी स्किन यंग रहती है, समय से पहले फाइन लाइंस रिंकल नहीं आते हैं। एलोवेरा में हीलिंग प्रॉपर्टीज़ तो पाई जाती है, साथ ही साथ ये pigmentation को धीरे धीरे करके हल्का कर देते हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आपको इसमें ऐड करना है, जो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वो है विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई हमारी स्किन से pigmentation, झाइयाँ, अंडर आई डार्क सर्कल और स्किन पर किसी भी तरह का निशान होता है और स्किन डल हो जाती है उसको भी दूर कर देता है। ड्राई स्किन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है एलोवेरा और विटामिन ई इवियन कैप्सूल मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। विटामिन ई हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। जिनको भी दाग धब्बे हैं, झाइयाँ हैं, काले निशान हैं, तो इस तरह से ज़रूर अपनी skincare करें। तो विटामिन ई का ई एक कैप्सूल आपको इसमें ऐड करना है। विटामिन ई हमारे स्किन और बालों के लिए दोनों के लिए ही बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो एक कैप्सूल आपको इसमें ऐड कर लेना है। इसके बाद में जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे तो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आपको इसमें ऐड करना है रो मिल्क, कच्चा दूध। कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और ये रेमेडी मेन वुमेन दोनों के लिए है। इसको 12 साल से लेके किसी भी एज के लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छे से आपको इसमें ऐड कर लेना है कच्चा दूध। कच्चा दूध का ही यूज़ करना है। कच्चा दूध हमारी स्किन से मेल गंदगी को दूर करता है, दाग धब्बों को दूर करता है, झाइयों को हल्का करता है और जिनके स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है उनके लिए तो बेनिफिशियल है, जिनकी स्किन ऑयली है उनके लिए भी फ़ायदेमंद है। तो अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद में जो इंग्रेडिएंट ऐड करना है वो है चावल का आटा। चावल का आटा नेचुरल स्क्रब का वर्क करता है। स्किन पर जो भी वाइट हेड्स हो जाते हैं उनको दूर कर देता है। यदि आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स हो गए हैं तो ये चावल का आटा जो होता है वो एक बार में ही आपकी स्किन से वाइट हेड्स को रिमूव कर देता है। तो चावल का आटा भी आपको ज़रूर ऐड करना है। यदि आपके पास में चावल का आटा नहीं है तो आप चावल को मिक्सी में ग्राइंड करके यूज़ कर सकते हैं। और यदि आप चाहें तो इसमें बेसन भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने एक चम्मच चावल का आटा इसमें ऐड किया है और चावल का आटा स्किन को वाइटनिंग ग्लो भी देता है और चावल के आटे में एंटी एजिंग गुण पाए जाते हैं जो झुर्रियाँ झाइयों को भी दूर कर देता है और स्किन को सॉफ्ट और क्लीन बनाता है। स्किन से जो भी टैनिंग होती है उनको भी दूर कर देता है। धूप में जाने से डल स्किन को ठीक करता है। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है चावल का आटा। चावल का आटा आपकी स्किन से जो भी मेल होता है, डर्ट होता है, उसको रिमूव करके स्किन को सॉफ्ट और क्लीन कर देता है। अब आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करके आप देखेंगे ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसके बाद में जब आप इसका यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग हो जाएगी। एक बार में ही आपका चेहरा ऐसे साफ़ हो जाएगा, जो भी मेल होगा, डर्ट होगा, एक बार में ही क्लीन हो जाएगा और चेहरा ऐसे ग्लो करेगा जैसे कि आपने पार्लर से महंगा फेशियल या क्लीन अप कराया हो। तो पार्लर जैसा फेशियल आप भी घर पे इंस्टेंटली वो भी नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके कर सकते हैं, चेहरे पर ग्लो ला सकते हैं। अचानक कहीं जाना पड़ जाए तो आप ये फेशियल ज़रूर करें और ये फेशियल आप चाहें तो रोज़ भी कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, अब अपने फेस को अच्छे से क्लिनजिंग करना है। फेस को क्लिनजिंग करने के लिए आपको लेना है कच्चा दूध, कॉटन बॉल की हेल्प से अपने पूरे फेस पर क्लीन कर लेना है अपने फेस को। इस तरह से आपको अपने फेस को क्लीन करना है। जो कच्चा दूध होता है नेचुरली आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नेचुरल चीज़ों का जितना यूज़ करते हैं उतना हमारी स्किन के लिए फ़ायदेमंद होता है। और जो कच्चा दूध होता है वो नेचुरल क्लींजिंग का वर्क करता है और ये आपकी स्किन से जो भी मेल है उसको रिमूव कर देगा। ये आपकी स्किन को डीपली क्लीन करने का काम करता है कच्चा दूध। इतना आपके फेस को फेस वॉश या साबुन भी साफ़ नहीं करते हैं जितना कच्चा दूध आपके चेहरे को साफ़ कर देता है। तो अच्छे से क्लिनजिंग कर लेना है, चेहरे को अच्छे से साफ़ करना है, क्लिनजिंग करना है। अब आपको क्या करना है, अपने फेस पर अच्छे से मसाज करना है। कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसाज करें। जो भी मेल डर्ट होगा वो रिमूव हो जाएगा, स्किन एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। तो चेहरे को अच्छे से क्लिनजिंग करने के बाद में मसाज करनी है फेस पर। तो अच्छे से मसाज करने के बाद में जो हमने बनाया है होममेड फेशियल, उसको अपने फेस पर अप्लाई करना है। ऐसे ही आपको अप्लाई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये aloevera Gel इस तरह से स्लिप होता है। ये आपकी स्किन पर बहुत ही ज़्यादा अच्छा ग्लो लाएगा, स्किन पर बहुत अच्छा ग्लो लाता है। और जिनको pigmentation की प्रॉब्लम है, झाइयाँ, काले निशान हैं या छोटे-छोटे दाने हो गए हैं, या फिर किसी चीज़ को अप्लाई करने से आपकी स्किन डैमेज हो गई है, जिस तरह से आपकी स्किन पर साइड इफ़ेक्ट हो गया है, ये स्टेरॉयड क्रीम लगाने से स्किन डैमेज हो जाती है, तो ये aloevera Gel उसको भी ठीक कर देता है। इतनी पावर होती है aloevera Gel में, वो भी नेचुरल आप यूज़ करेंगे तभी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई कर लेना है। जिस तरह से मैं अप्लाई कर रही हूँ इसी तरह से आपको अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई करना है। आप चाहें तो इसको नेक पर, हैंड पर, पैरों पर, हैंड पर, लेग पर अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। तो पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लेना है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं अप्लाई कर रही हूँ। और ऐसे ही पूरे चेहरे पर आपको इसको अप्लाई कर लेना है। और अप्लाई करने के बाद में इसको कम से कम आपको 10 से 15 मिनट या 20 मिनट तक ज़रूर अपने फेस पर इसको 20 मिनट तक आप इसको लगाकर ऐसे ही छोड़ दें। तो 20 मिनट तक ऐसे ही छोड़ने के बाद में आपको क्या करना है, बीस मिनट तक ऐसे ही फेस पर लगाकर छोड़ने से क्या होगा, ये आपकी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा, जिससे आपके फेस पर जो भी pigmentation है, झाइयाँ हैं, काले निशान हैं, ये उनको दूर करेगा धीरे धीरे करके। तो अच्छे से अप्लाई करने के बाद में आपको इसको 20 मिनट छोड़ देना है। इसके बाद में अपने फेस को हल्का सा गीला करना है। तो फेस को पहले अच्छे से हल्का सा गीला करना है। उसके बाद में आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। तो पूरे चेहरे पर अच्छे से आप मसाज करें, जिससे क्या होगा, जो इसमें चावल का आटा ऐड करा है वो नेचुरल स्क्रब का वर्क करेगा। स्किन पर यदि वाइट हेड से, ब्लैक हेड से स्किन पे जो भी टैनिंग है उनको दूर करके स्किन एकदम सॉफ्ट और क्लीन कर देगा। आपका चेहरा एकदम साफ हो जाएगा। चेहरे को साफ करने के लिए ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही नेचुरल रेमेडी है, इसका यूज़ ज़रूर करें। तो अच्छे से मसाज करें, नोज़ पर भी अच्छे से मसाज करें। यदि वाइट हेड्स होंगे तो एक बार में ही रिमूव हो जाएंगे। अच्छे से मसाज करना है, कम से कम 10 मिनट तक अच्छे से पूरे फेस पर मसाज करना है और अच्छे से मसाज करना है। फेस को गीला कर करके मसाज कर ले।
और मसाज करने के बाद में आपको इसको नॉर्मल वाटर से वॉश करना है, साबुन का यूज़ नहीं करना है। aloevera Gel सच में ऐसी रेमेडी है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छे से काम करती है, दाग धब्बों को तो दूर करती है, यदि छोटे छोटे दाने हो गए हैं तो उनको भी दूर कर देती है, स्किन को क्लीन कर देता है और ये आपकी स्किन पर नेचुरली ग्लो लाता है। तो अच्छे से मसाज करें। मसाज करने के बाद में नॉर्मल वाटर से वॉश करना है, साबुन नहीं लगाना है। जिस दिन आप ये फेशियल करते हैं तो अच्छे से फेस को वॉश करने के बाद में आप देख सकते हैं फेस एकदम क्लीन हो गया है। हमारी स्किन चाहे गोरी हो चाहे सांवली हो, लेकिन हेल्दी होना चाहिए और किसी भी तरह का pigmentation नहीं होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं मेरा फेस एकदम क्लीन हो गया है। इसी तरह से आप भी अपने चेहरे को क्लीन करना चाहते हैं तो ये फेशियल ज़रूर करें। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. Video full watch करने के लिए थैंक यू.